नमस्कार दोस्तों, railway adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। इस रेलवे की क्लास में जो basically current affair plus GK GS की क्लास होती है, ये कम में बम वाली क्लास होती है। मतलब सर हम आपसे रेगुलर एक घंटा आठ से नौ एसएससी अड्डा यूट्यूब चैनल पे तो पढ़ाते ही हैं, यहां पे उन क्वेश्चंस को डिस्कस किया जाएगा करंट के जो रेलवे में आने की संभावना जिनकी ज्यादा होती है। साथ ही साथ रेलवे का जीके, रेलवे का जीएस आपके लिए यहां पे डिस्कस किया जाएगा जो आपके लिए जरूरी बनेगा। तो पहले वो पांच छह क्वेश्चन जो रेलवे के लिए जरूरी बन सकते हैं। आप में से कई छात्र उन्हें हो सकता है कहीं पढ़े हों, लेकिन एक माइंड मेकअप होता है railway, RRB, NTPC, group D, ALP, RPF, इन सब के लिए जमेंगे हम लोग। तो आइए 10 अप्रैल के देखते हैं वो क्वेश्चंस क्या हैं। मुझे उम्मीद है आप में से बहुत सारे लोग आंसर कर देंगे और वो बस चार पांच क्वेश्चन होंगे जो रेलवे ओरिएंटेड करंट अफेयर, फिर उसके बाद रेलवे का जीके, रेलवे का जीएस, सब कुछ मिलेगा आपको हमारे क्लास में, ठीक है ना। तो पहले वो चार पांच करंट अफेयर हो जाए जो आपके एनटीपीसी, ग्रुप डी, एलपी, आरपीएफ के लिए जरूरी बनेंगे। भारत का पहला सैन्य ग्रेड भूस्थानिक उपग्रह का क्या नाम है जिसे हाल ही में टाटा एडवांस सिस्टम द्वारा लॉन्च किया गया है? सर उसका नाम है आपके टी सेट वन ए, ठीक है ना। उसका नाम क्या है मेरे भाई? टी सेट वन ए उसका नाम है, ठीक है ना। इसमें आपको बताऊं कि टी सेट वन ए इसको लॉन्च किया गया है फ्लोरिडा से। फ्लोरिडा कहां पड़ता है सर? फ्लोरिडा पड़ता है सर आपके अमेरिका में, ठीक है ना। फ्लोरिडा, इसे फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया है कैनेडी स्पेस सेंटर से, Kennedy space centre, Kennedy space centre से इसे लॉन्च किया गया है। 50 केजी इसका वजन बताया जा रहा है और ये पीपीपी मॉडल पे विकसित किया गया है। मतलब एक पीपीपी मॉडल को एक बल देता हुआ एक परियोजना ये दिख रहा है, जिसे मूल रूप से टाटा सन्स ने लॉन्च किया है स्पेस एक्स फाल्कन 9 रॉकेट के द्वारा। याद रखिएगा, प्राइवेट सेक्टर में भारत का पहला military grade geo spatial satellite launch किया गया है, ठीक है ना। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, चाहे आप रेलवे का एग्जाम दें चाहे आप एसएससी का एग्जाम दें। अगले क्वेश्चन पे जाएंगे। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस अफ्रीकी देश ने अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए स्वर्ण समर्थित नई मुद्रा जिग को लॉन्च किया है? मैंने क्या कहा कि आपको मेरे इस रेलवे के क्लास में वही चार पांच करंट अफेयर मिलेंगे जो रेलवे में आने योग्य होंगे, ठीक है ना, बाकी आपका अन्य जगह पे है। तो स्वर्ण जिग को लॉन्च किया है आपके जिम्बाब्वे ने। अगर हम लोग जिम्बाब्वे की बात कर दे तो जिम्बाब्वे की राजधानी आपसे अक्सर पूछ सकता है, जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे है और मांगवा यहां के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। याद रखिएगा ये जो जिग नई मुद्रा लॉन्च हुई है ये कई डायमेंशन में लॉन्च हुई है, मतलब कि एक, दो, पांच, दस, बीस, पचास, ठीक है ना, बीस, पचास, सौ और दो सौ के डायमेंशन में लॉन्च हुई है।
पांच अप्रैल से ये नई मुद्रा जिम्बाब्वे में चलने लगेगी। पांच अप्रैल से ये नई मुद्रा जिम्बाब्वे में चलने लगेगी। याद रखिएगा, रेलवे के एग्जाम में कई बार पूछा है, आप देखिएगा रेलवे का प्रीवियस ईयर पेपर उठा करके कि जिम्बाब्वे का पुराना नाम क्या है। जिम्बाब्वे का पुराना नाम रोडेशिया है, जिसने अब ये जो जिग नाम की, जिम्बाब्वे गोल्ड जिग नाम की नई मुद्रा लॉन्च हुई है, यह किसको रिप्लेस करेगी, संभावना है, चाहे आपका आरपीएफ, रेलवे ग्रुप डी कोई भी हो, वो आपसे पूछ सकता है। तो अब आपको ये याद रखना होगा, सर ये लॉन्च कर रही है जिम्बाब्वे डॉलर को, ठीक है ना, जिम्बाब्वे डॉलर को रिप्लेस कर रही है। और इस मुद्रा को आप जिग को, ये है ना Z I G, that is zig, Z I G zig. तो आपसे आगे रेलवे के पेपर में पूछ सकता है कि जिग का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है ना। चलिएगा अगले पॉइंट पे आएंगे, चार पांच क्वेश्चन करंट के, फिर रेलवे के जीएस, रेलवे का स्टैटिक जीके, यही आधे घंटे का इस क्लास का डेली का फॉर्मेट होगा, आधे पौन घंटे का। अभी हाल ही में प्लानिंग फॉर इंडियाज अर्बनाइजेशन नामक किताब लॉन्च की गई। इस किताब के लेखक कौन है? याद रखिएगा, इस किताब के लेखक हैं विद्याधर के पाठक। इसमें इन्होंने निबंधों का सार संग्रह है, पिछले अपने 50 वर्षों के अनुभवों को एक साथ करके भारत का शहरीकरण कैसे किया जाए उस योजना को इस किताब में लिखा है। ये एक निबंधों का संग्रह है, रेलवे के एग्जाम में एक बुक एंड राइटर पूछता है तो वो आपको ध्यान रखना होगा। अगला पॉइंट आते हैं, ये कुछ अन्य किताब है, जैसे ये किताब बहुत फेमस है, महास्वप्निकुडु पी विक्रम, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट किताब रहेगी। और ये भी बहुत अच्छा है, basic structure and republic P S Sreedharan, ठीक है ना, पी एस श्रीधरन। पहले मगही उपन्यास फूल बहादुर को हाल ही में अभय के द्वारा इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है, इसके लिए इन्हें अवार्ड भी मिला है, ठीक है ना। ये आपके रेलवे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बुक बनेगी फूल बहादुर, जिनका सेंटर पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर पड़ता है, बिहार वाले जो हमारे स्टूडेंट हैं वो देखना, मगही उपन्यास है ना, तो सेट तो रेलवे के कई बनते हैं, उनमें से देखना तुम्हारे पेपर में ये रहने वाला है, ठीक है। तो आपको ये चीजें ध्यान देनी होंगी। Space foundation science and technology, Chandrayaan three की सफलता के लिए 2024 का John L Jack Swigert junior पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये स्पेस फाउंडेशन किस देश की है सर? स्पेस फाउंडेशन अमेरिका का है, जिसने 2024 का John L Jack Swigert junior पुरस्कार दिया है। याद रखिएगा, ये संस्था 1983 में अमेरिका में स्थापित की गई थी। इस पुरस्कार को लेने के लिए इसरो की तरफ से डीसी मंजूनाथ जी को बुलाया गया है अमेरिका, और वो जाकर के जॉन एल जैक जूनियर पुरस्कार साइंस के क्षेत्र में चंद्रयान थ्री की सफलता के लिए प्राप्त करने वाले हैं, ठीक है ना, John L Jack Swigert junior पुरस्कार। अच्छा, रेलवे की एक खासियत बताता हूं, वो तुमसे ना व्यास सम्मान, सरस्वती सम्मान में उतना इंटरेस्टेड नहीं रहेगा, जिसका तुम नमवे नहीं सुने हो कभी, वो अवार्ड तुमसे पूछता है रेलवे।
मैं इस क्लास में ऐसा नहीं होगा कि जैसे एसएससी अड्डा पे 15 क्वेश्चन पढ़ाता हूं तो 15 पढ़ाऊंगा, नहीं, 4-5 क्वेश्चन जो रेलवे पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे वही पढ़ाऊंगा। अगला पॉइंट आते हैं, ठीक है। मोंटे कार्लो मास्टर्स स्पोर्ट्स का एक क्वेश्चन रहता है, जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? आप सभी को याद होगा सुमित नांगल। इसी क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकता है कि सर सुमित नांगल किस खेल को खेलते हैं, तो सर ये सुमित नांगल खेल खेलते हैं टेनिस, ठीक है ना, टेनिस खेल को खेलते हैं। ये हम लोगों ने पांच क्वेश्चन जो रेलवे के लिए, ठीक है ना, एक ये छठवां भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। जरूरतमंदों के उत्थान के लिए मुख्य रूप से भूखमरी से बचाने के लिए किस वर्ष आ, मतलब किसे वर्ष के सबसे भरोसेमंद एनजीओ का पुरस्कार दिया गया है? सर वो पुरस्कार दिया गया है इस्कॉन भिवंडी को, जो महाराष्ट्र में पड़ती है। इस्कॉन के संस्थापक का नाम श्रील प्रभुपाद जी है। इनके अभी 125वीं जयंती पे नरेंद्र मोदी जी ने 125 रुपए का सिक्का भी जारी किया था, ये आपको ध्यान रखना होगा। अब आ जाते हैं अपने रेलवे पे। भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है? राजधानी एक्सप्रेस, शताब्दी एक्सप्रेस, विवेक एक्सप्रेस या समझौता एक्सप्रेस? चलिए अब आ जाते हैं अपने रेलवे ओरिएंटेड पे। भारत में सबसे लंबी दूरी आपको ऑप्शंस के हिसाब से बताने हैं, तो याद रखिएगा भारत में विवेक एक्सप्रेस है जो सबसे लंबी दूरी तय करती है। ऐसे ही तुमको दिख रहा होगा एकदम दौड़े सांप की तरफ दौड़ रही है विवेक एक्सप्रेस। विवेक एक्सप्रेस के बारे में जानते हैं। डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी विवेक एक्सप्रेस जो है भारत की सबसे लंबी ट्रेन है। यह ट्रेन 4154.1 किलोमीटर की दूरी तय करती है और करीब करीब मेरे भैया नौ राज्यों से होकर के गुजरती है, नौ राज्यों से होकर गुजरती है। अगर हम लोग विवेक एक्सप्रेस की बात करें तो ये पहली बार 2011 में चलाना शुरू किया गया था, जो भारत ट्रेन या दुनिया की चौबीसवीं सबसे लंबी ट्रेन है। यह ट्रेन असम के डिब्रूगढ़ से शुरू हो जाती है, मतलब इसका ओरिजिन कहाँ है? डिब्रूगढ़ में, और कहां तक चलती है? आपके कन्याकुमारी तक। और आप देख लें कि आपका राज्य केरल, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और बिहार के इसमें स्टॉपेज शामिल हैं। अगले पॉइंट पे आते हैं मेरे लल्ला। यह सप्ताह में चार बार चलती है। अब इसमें आपसे ज्यादा नहीं पूछेगा, ठीक है ना। सबसे कम नागपुर से अजनी के बीच सबसे कम दूरी तीन किलोमीटर चलती है। अगले पॉइंट पे आएंगे। वर्तमान में विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म किस रेलवे स्टेशन का है? हुबली, लखनऊ, गोरखपुर, खड़गपुर। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अगर रेलवे के टर्म में हम लोग बात करें तो जो पुराना रिकॉर्ड है वो गोरखपुर के नाम पे है, लेकिन नया रिकॉर्ड कहां पे आ गया? हुबली। कौन सा railway station sir? Siddharoodha. Current affair में ये खूब चर्चा में रहा, सिद्धरूधा रेलवे स्टेशन। याद आया? आज के हम लोग सात आठ महीना पहले जब आप एसएससी चैनल पे हमसे पढ़े होंगे उसमें मैंने बताया होगा। तो हुबली का सिद्धरूधा भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बन गया है। वहीं आपके गोरखपुर अब सेकंड पे पहुंच गया है, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। गोरखपुर सेकंड पहुंच गया है। यह है आपके हुबली जंक्शन का सिद्धरूधा रेलवे प्लेटफॉर्म, जिसका नाम बदल दिया गया है।
और ये सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है। एक बात आपको और बताएं, हो अब देखो आपका तो आरपीएफ रेलवे एनटीपीसी कुछ भी इसमें पूछ सकता है मेरे भाई। इसकी लंबाई 1507 मीटर या 4944 फीट है। मैं लिख के देता हूं आपसे मेरे भाई, ये एग्जैक्ट डेटा पूछ सकता है। आप रेलवे का एग्जाम देने जा रहे हो, मुझको लगता है यूपीएससी के एग्जाम के बाद या उसके बराबर ऐसा कोई घुमा फिरा के जो फैक्ट पूछने वाला काम है वो रेलवे करता है, रुला मारता है एग्जाम हॉल में बैठा करके, समझ रहे हो ना। तो यह स्टेशन वैसे कर्नाटक का भी दूसरा सबसे व्यस्त स्टेशन है और साउदर्न वेस्टर्न रेलवे के इस प्लेटफॉर्म को, अच्छा अब देखो सिद्ध रूधा कहां पड़ रहा है, southern west, south west railway. तो अगर हम लोग यहां पे आ जाएं, साउथ में आ जाएं, फिर इसके वेस्ट में चले जाएं, तो साउथ वेस्ट यहां पे। अब इसका हेडक्वार्टर आप लोग जरा कमेंट बॉक्स में आज का जरूर बताइएगा, ठीक है ना, कि साउथ वेस्ट रेलवे का हेडक्वार्टर कहां पड़ता है। तो ये बात आपको याद रखना होगा। और हुबली स्टेशन पर कुल आठ प्लेटफॉर्म है, यहाँ केवल पांच प्लेटफॉर्म थे जिनमें तीन नए जोड़े गए हैं। अब इसकी पूरी पूरी लंबाई 1507 मीटर। अगला क्वेश्चन, अब गोरखपुर वाले का देख लो जो दूसरे नंबर पे है, तीसरे नंबर पे जो है उसकी भी लंबाई चौड़ाई देख लो रेलवे प्लेटफॉर्म की, और फिर सोनपुर का भी देख लो, ठीक है ना मेरे भैया। लक्ष्य है खाकी, हम आपसे बात करेंगे और उस पर भी बात होगा, ठीक है मेरे दोस्त। नहीं जो तुम कन्याकुमारी ट्रेन का कह रहे हो ना, अब वो हट गया है, रिकॉर्ड पुराना हो चुका है। स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट किन्होंने प्रस्तुत किया था? अच्छा मेरी क्लास डेली ऐसे ही चलेगी, रेलवे के चार पांच करंट अफेयर, फिर रेलवे के क्वेश्चंस और फिर रेलवे का स्टैटिक वाला पोर्शन, जीएस वाला पोर्शन। रेलवे बजट स्वतंत्र भारत का जॉन मथाई जी ने लाया था। अब जरा देखिएगा, ये हैं जॉन मथाई जी, इनके बारे में जॉन मथाई जी ने 1947 में स्वतंत्र भारत का पहला रेल बजट पेश किया। जॉन मथाई एक अर्थशास्त्री थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के सदस्य थे। उन्होंने भारत के वित्त मंत्री के रूप में भी कार्य किया है। 1955 में ये भारतीय स्टेट बैंक के पहले अध्यक्ष भी थे। इन्होंने जो पहला रेल बजट लाया था 20 नवंबर 1947 को लाया था, ठीक है मेरे भाई, 20 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। फिर भाई अब लगातार कई साल रहे हैं तो दूसरा, तो आपसे ये क्वेश्चन पूछता है, अगर आपसे कभी डेट पूछ दे, अन्य स्टूडेंट का गलत हो जाए तो हो जाए, क्योंकि भाई अगर वो नहीं ध्यान दिए तो नहीं गलत ही होगा। अब इसमें कोई वो भगवान बनने वाली बात तो है नहीं, जो ध्यान से पढ़ेगा उस स्टूडेंट का गलत हो ही नहीं सकता है। लेकिन आपका गलत नहीं होना चाहिए कि अगर डेट तक पूछ दे तो आपको सिलेक्शन लेना है। अगला क्वेश्चन, ठीक है ना, 1924 में अंग्रेजों ने रेल बजट को आम बजट से अलग किया था आकवर्थ कमेटी के अनुशंसा में। भारत दुनिया का एकमात्र देश था जहां रेल बजट केंद्रीय बजट से अलग पेश किया जाता था। यह 1924 में जब अंग्रेजों ने अलग किया था। 2017 में अरुण जेटली जी ने संसद में संयुक्त केंद्रीय बजट पेश करने वाले पहले वित्त मंत्री बने थे। मतलब रेलवे बजट और इसके आम बजट को एक साथ कर देने वाले ये पहले मंत्री बने थे, ठीक है भाई।
अगला, भारत की सबसे लंबी रेलवे टनल कौन सी है? अच्छा एक बात बताओ, ये जो मैं रेलवे का करंट अफेयर, रेलवे का जीएस लेके आ रहा हूं, क्या एक उम्मीद जग रही है कि यस सर सिलेक्शन होगा? और ये क्लास डेली मात्र 30 मिनट की चलेगी, मैं दिन भर इसमें आपको नहीं पढ़ाऊंगा, 30 से 40 मिनट, जब एग्जाम नजदीक आएगा एक एक घंटा पढ़ा जाएगा, ठीक है ना। भारत की सबसे लंबी रेलवे, और अगर विश्वास करना तुम रोज खाली पांच, जैसे एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी दे रहा हूं, क्वेश्चन भी, 5 से 10 क्वेश्चन रोज तुम रेलवे के तैयार करोगे ना, तो आज के 2 महीने बाद कम से कम हजारों क्वेश्चन तुम्हारे पास तैयार होंगे। रटी होगी तुम्हारी इतनी मोटी बुक रेलवे की, मैं रटवाऊंगा तुम्हें रेलवे। भारत की सबसे लंबी रेलवे टनल कौन सी है? सर दिए गए ऑप्शंस के हिसाब से पीर पंजाल। पीर पंजाल जो है सर, ये हाल ही में इसका उद्घाटन हुआ है और ये भारत की सबसे लंबी टनल है। जरा देखते हैं इसके बारे में। भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग पीर पंजाल रेलवे सुरंग है। इस रेलवे सुरंग को हम लोग टी एट्टी के नाम से भी जानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट लल्ला, इस रेलवे, अब आपसे पेपर में पूछ सकता है कि रेलवे के संदर्भ में टी एट्टी क्या है, तो टी एट्टी क्या है? रेलवे सुरंग है पीर पंजाल, जो भारत की सबसे लंबी है, 11.2 किलोमीटर लंबी है, ठीक है ना, 11.2 किलोमीटर लंबी है। इसकी एक और खासियत सुनो, यह भारत का एकमात्र ब्रॉड गेज पर्वतीय रेलवे है, ठीक है ना, जो पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला से होकर गुजरता और कश्मीर को देश के बाकी हिस्सों से जोड़ता है। और कश्मीर भारत के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रह रहा है, समझ रहे हो ना, मतलब सबसे क्रेजी वाला माहौल बनाता है कश्मीर भारत के लिए। अगला, समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 1760 मीटर है और पीर पंजाल भारत का सबसे लंबा रेलवे टनल। क्वेश्चन तैयार। अगला क्वेश्चन, अब सेम चीज इंग्लिश में भी कर दिए हैं, तो पीर पंजाल अगर रेलवे टनल की हम लोग बात करें तो 11,215 मीटर, वही 11.2 किलोमीटर। दूसरे नंबर पे भारत का सबसे लंबा रेलवे टनल है काली झोरा सुरंग, पश्चिम बंगाल में पड़ता है। तीसरे नंबर पे भारत का जो सबसे लंबा रेलवे टनल है त्रिवेंद्रम बंदरगाह सुरंग है, जो 9020 मीटर केरल में पड़ता है। और चौथे नंबर पे जो भारत का लंबा सुरंग है वो है आपके संगलदान सुरंग। जवाहर वाला हट गया, ठीक है ना, हाँ जवाहर सुरंग का हट गया, अब ये टनल है, ठीक है ना। अगले पॉइंट पे आते हैं, सीमर शब्द किस खेल से संबंधित है? सीमर रेलवे के पेपर में ये सब रहना है, खेल से संबंधित प्रश्न, रेलवे से संबंधित प्रश्न। मेरी क्लास रेगुलर 9 बजे चलेगी, इसमें 5 क्वेश्चन, करीब 5 से 7 क्वेश्चन करंट अफेयर के होंगे जो रेलवे के लिए जरूरी होंगे, रेलवे के लिए। प्लस इसी तरीके के 5 से 7 क्वेश्चन रेलवे के daily with extra information, plus 3 से 4 क्वेश्चन जीके जीएस के, स्टैटिक जीके और जीएस के रहेंगे।
लेकिन मैं इसमें जीएस नहीं शामिल करूंगा। जीएस के लिए आप डेली शाम सात बजे मुझसे पढ़ सकते हैं एसएससी अड्डा यूट्यूब चैनल पे। यहां पे स्टैटिक जीके, रेलवे जीके और करंट, ये तीन का कॉम्बिनेशन रहेगा। स्टैटिक जीके, रेलवे का जीके और रेलवे का करंट अफेयर, ये बात याद रखिएगा डेली। हाँ, अगर आपको प्योर जीएस भी रेलवे का तैयार करना है तो शाम सात बजे एसएससी अड्डा चैनल पे। सर अगर इस क्वेश्चन की बात की जाए, सीमर, सीमर शब्द जो है ये सर होता है क्रिकेट के खेल में सीमर का प्रयोग किया जाता है। अब आपको बताते हैं, ये आपके रेलवे के पेपर में पूछे गए शब्द हैं। रेलवे पेपर, ये रेलवे के पेपर में अब तक जितना भी शब्द जिस खेल से पूछा गया है, खास करके इन पांच खेलों से मैंने एक जगह कर दिया है। जैसे क्रिकेट से जुड़ा हुआ ये सारा शब्द आपके railway NTPC group D ALP में पूछा हुआ। फुटबॉल से जुड़ा हुआ offside, goal, tackle, throw in, net के पीछे, नेट के पीछे मतलब बैक ऑफ the net, ये भी पूछा गया है। ये ऐसे आओ नेट के पीछे मिलो, पटक के मारेंगे, सही हो जाओगे। हॉकी से जुड़े प्रमुख शब्द आमने सामने, front to front, hand pass, hand pass शब्द खूब पूछा हुआ है, ठीक है ना। Hand pass, red line, blue line, centre ice, slap shot, ये सारी पीडीएफ आपको मिलेगी, ठीक है ना, सारी पीडीएफ आपको मिलेगी। और टेनिस से जुड़े वाली शब्द रेलवे के एएलपी में भी खूब पूछा है, ग्रुप डी में भी खूब पूछा है, एनटीपीसी में भी खूब पूछा है ये वाली शब्द। मैं बताऊं कि तुम लोग के भरोसे के लिए बता रहा हूं, जब मैं ऑनलाइन पढ़ाना शुरू किया था 2018 में, तो मैं रेलवे का ही प्योर टीचर था। उस समय 2018-19 में वैकेंसी नहीं आई थी, दो साल जम के रेलवे पढ़ाए। अब वो पेपर इतना लेट होने लगा था यार। अब इस बार फिर से मेरे अंदर, जबकि एक घंटे अभी पढ़ा के आया हूं एसएससी अड्डा पे, लेकिन रेलवे को लेके एक अलग उत्साह बना रहता है। दमयंती जोशी किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है, बताइएगा, बताइएगा। दमयंती जोशी, दमयंती जोशी कथक की प्रमुख नृत्यांगना है, ठीक है ना। कथक, कथक मूल रूप से उत्तर प्रदेश का नृत्य है। आप कथकली आपके ओडिसी, उड़ीसा में भरतनाट्यम, तमिलनाडु कथकली, केरल, तो कथक उत्तर प्रदेश और दमयंती जोशी उसकी प्रमुख नृत्यांगना है। अब देखो ये जो रेलवे के पेपर में आया, रेलवे सिर्फ मैंने उन्हीं उन्हीं नामों को लिया है। आप ग्रुप डी, एनटीपीसी, एएलपी, आरपीएफ किसी की बात कर लो, यही पांच नाम आज तक उसने पूछे हैं कथक से। छठवां नाम उसने नहीं पूछा है। पिछले दस साल के पेपर के आधार पर यह रखा हूं। पंडित बिरजू महाराज, पंडित बिंदादीन महाराज, पंडित अच्छन महाराज, पंडित गोपी कृष्णा, श्रीमती सितारा देवी। कथक कली से जुड़े फेमस व्यक्तित्व कौन है जो रेलवे के पेपर में आया सर? मृणालिनी साराभाई, ये तो एसएससी भी खूब रगड़ के पूछता है इस नाम को। वी के नारायण मेनन, उदय शंकर, कृष्णा नायर, शांता राव। जितने लोग मुझे लाइव देख रहे हो, ईमानदारी से बता दो, यही है ना आपके रेलवे का पैटर्न। अब ओडिसी से जुड़े रेलवे के पेपर में आए हुए प्रश्न, रेलवे के पेपर में ओडिसी से सबसे ज्यादा बार जो नाम पूछा है, मैं अगर सीक्वेंसिंग कर दूं और तुम रट लो तो संयुक्ता पाणिग्रही एक, मोहन महापात्रा दो और सोनल मानसिंह तीन, उसके बाद ये नाम आते हैं। तो अगर आप ओडिसी के जुड़े फेमस नृत्यांगनाओं के नाम, नृत्यकर्ताओं के नाम याद रखें तो सबसे पहले संयुक्ता पाणिग्रही। अब इसी ओडिसी में जैसे केलू चरण महापात्रा, वो ओडिसी के गुरु हैं, वो परफॉर्मर नहीं है, ठीक है ना, ओडिसी के गुरु हैं केलू चरण महापात्रा, वो भारतनाट्यम से जुड़े। अब भारतनाट्यम से भी अगर मैं आपको बताऊं कि सर इसमें अगर आप आ, कर दें आ, वो क्या कहा जाता है रैंकिंग, तो पहले किस नाम को याद करें? यामिनी कृष्णमूर्ति, सोनल मानसिंह, रुक्मणी देवी अरुंडेल, रेलवे के सबसे फेमस नाम। उसके अलावा ये जो टी सुंदर, देखो इंपॉर्टेंट तो सब है, यामिनी, रुक्मणी देवी, वैजयंती माला ये, और पद्मा सुब्रमण्यम, ये चार नाम। हाँ मुझे पता है रेलवे का आपका वो लगा हुआ है एकदम टेन मिनट्स हो, लेकिन आज चूंकि डे फर्स्ट है, रेलवे के क्वेश्चंस इसमें चल रहे हैं। जो लोग लेट आए हो लल्ला देख लो कि ये मेरी क्लास रेलवे ओरिएंटेड चलेगी, ये मेरी क्लास सिर्फ रेलवे ओरिएंटेड चलेगी और कल से करेक्ट नौ बजे हम लोग आ, लगा जाएगा पूरे जोर शोर से, ठीक है ना। ये क्लास डेली 30 से 40 मिनट की होगी और रेलवे रेलवे रेलवे, जिसमें जैसे मैं डेली जो करंट अफेयर पढ़ाता हूं उसके बस चार पांच क्वेश्चन इसमें होंगे, चार पांच, ठीक है ना। बाकी सब रेलवे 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 खा जाया जाएगा यार रेलवे को। रेलवे के पेपर में ना कृषि भी खूब पूछता है, रेलवे के पेपर में पशुपालन भी खूब पूछता है, तो कृषि, पशुपालन और रेलवे के खुद के क्वेश्चन वो खूब पूछता है, ये सब। उसके अलावा विज्ञान वाले प्रश्न जो वो पूछता है कि कौन सा एलॉय है, कौन मिश्र धातु है, इसका केमिकल नेम क्या है, ऑर्गेनिक नेम क्या है, ये सब देखा जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतने पे ही रोक देते हैं। कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर कि आपको जो ये रेलवे ओरिएंटेड क्लास मैंने प्योर रेलवे के स्टूडेंट्स के लिए, मैं इसमें कह सकता हूं कोई भी एसएससी का स्टूडेंट, किसी अन्य एग्जाम का स्टूडेंट मेरे इस क्लास को न ले, जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं वही मेरे इस क्लास को अटेंड करें, ठीक है ना भाई। मैं बात साफ साफ कह रहा हूं, जो देखो अब ऐसा कोई टीचर वो तो चाहेगा ना कि लाइव में खूब भीड़ हो, खूब सब्सक्राइबर हो, नहीं, जिसको प्योर रेलवे की तैयारी करनी हो वही इस क्लास में डेली सुबह नौ बजे railway adda247 पे रहेगा, ठीक है ना। और कल से आपको और बेहतरीन क्लास मिलेगी। और कल से बिना यार मुझे आज क्षमा करना, कल से ये क्लास करेक्ट नौ बजे शुरू होगी और नौ तीस पे, आधे घंटे रोज, मैं समय नहीं बर्बाद करूंगा, ठीक है ना। साइंस की क्लास इसी में क्वेश्चन रहेगा सूरज, ठीक है ना।
Thank you so much Nikumari ji, Niku Kumari ji, कल इस पे हम लोग बात करेंगे कौन सी बुक कौन सा बैच, ठीक है ना। चलिए थैंक यू सो मच, जय हिंद जय भारत। आज के लिए इतना ही, जय हिंद जय भारत।